Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक नंबर वन कंपनी बताऊंगा जिसमें आप लोग दिल खोल के पैसा लगा सकते हो। आने वाले 10-15 सालों में आपका पैसा कई गुना कर सकता है। हम और आप सभी चाहते हैं कि बड़ा पैसे बनाए, लेकिन जब इन्वेस्टमेंट करने की बारी आती है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोलता हूं तो कई लोग बोलते हैं कि मैं 10-15 साल बाद पैसे का क्या करूंगा। तो मुझे एक चीज समझ में नहीं आती है कि जब आप प्रॉपर्टी खरीदते हो, बैंक में एफडी कराते हैं तो लंबे समय के लिए कराते हैं, प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो लंबे समय के लिए खरीदते हैं। आप अगर किसी प्रॉपर्टी को आज खरीदोगे, छह महीना, एक साल या डेढ़ दो साल बाद बेच दोगे तो आपको क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। एफडी कराओगे और डेढ़ दो साल बाद एफडी तोड़ दोगे तो आपको क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन आप लोग एक बात बताइए, आपने अगर किसी प्रॉपर्टी को 25-30 साल पहले खरीदे थे, आज इसकी वैल्यू क्या है? करोड़ों रुपया हो चुका होगा। तो आप शेयर मार्केट में पैसे लगा के बड़ा पैसा बनाना चाहते हैं तो 15-20 सालों के इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा, 10 सालों के इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा। आप जितना समय दीजिएगा आपका पैसा उतना ही बनेगा। आप लोग रिलायंस, इन्फोसिस, टीसीएस, BAJAJ FINANCE का रिटर्न देख के पैसे लगाते हैं, लेकिन आप लोग एक बात बताइए, क्या रिलायंस इतनी बड़ी कंपनी रातों रात बनाए? टीसीएस इतनी बड़ी कंपनी रातों रात बनाए? इन्फोसिस इतनी बड़ी कंपनी रातों रात बनाए? एचडीएफसी बैंक 8 लाख करोड़ का मार्केट कैप रातों रात हुआ है। तो फिर आप क्यों ऐसा सोचते हैं कि आपका पैसा रातों रात बन जाएगा? हम आप लोग को कई बार बताते हैं कि 20 हजार की वैल्यू 20-25 सालों में 3 करोड़ बन जाएगा, 4 करोड़ बन जाएगा, 5 करोड़ बन जाएगा, 100 करोड़ बन जाएगा। भाई बनेगा, लेकिन 20-25 साल बहुत लंबा समय होता है। आपके दादाजी ने कोई प्रॉपर्टी 20-25 साल पहले खरीदोगे तभी जाके उसकी वैल्यू आज के डेट में करोड़ों रुपया होगा। लेकिन अगर आपके दादाजी या पापा बेच देते तो क्या मिलता? कुछ नहीं मिलता। तो ये चीज आपको समझना पड़ेगा। आप जिस दिन समझ गए ना, पैसे बना लेंगे। और जहां तक बात रहा मार्केट का, तो भैया मार्केट 25 साल पहले भी इसी तरह से चलते थे, 50 साल पहले भी इसी तरह से चलते थे। मैं जब बिगनर था, 10-12 साल पहले मार्केट में आया था, तो उस समय मुझे डर लगता था, करेक्शन से मुझे भी डर लगता था, हमें पता ही नहीं था कि पैसा कहाँ पे लगाना है। हमें भी उस समय लगता था कि जब भी मैं कोई स्टॉक खरीदता हूँ, खरीदने के बाद स्टॉक गिर जाता है। फिर जब अढ़ाई तीन साल मार्केट में हुए तब मुझे पता चला कि भैया मार्केट तो इसी तरह से चलते हैं, हमें बस अच्छी कंपनी का शेयर खरीदना है और इंतजार करना है। तो भैया पेशेंस रखना पड़ता है। और मुझे लगता है कि भयंकर तेजी होने वाला है, फिर से एक बुल मार्केट स्टार्ट होगा। तो आप लोग खरीदारी कीजिए, आप लोग को ये आखिरी मौका मिलेगा। यूएस मार्केट जीरो नहीं होने वाला है। सॉलिड कंपनी खरीदिए और भूल जाइए। तो भैया ये जो कंपनी है उसका नाम है पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड। आप सभी लोग पॉलीकैब इंडिया को बहुत ही अच्छी तरह से जानते होंगे और ये भी आप लोग को पता होगा कि पॉलीकैब इंडिया बहुत महंगा स्टॉक है, सस्ता तो है नहीं। जब भी मैं पॉलीकैब इंडिया वीडियो बनाता हूं, कई लोग कमेंट करते हैं कि पॉलीकैब इंडिया बहुत महंगा स्टॉक है। तो भैया देखो, आप महंगा महंगा करते रहिए, ये स्टॉक चलता ही रहेगा। आप इसका फाइनेंशियल क्यों नहीं चेक करते हैं? एक बात बताओ भाई, आईएएस कौन बनता है, आईएएस आईपीएस कौन बनता है? जिसके पास टैलेंट होता है, पढ़ने में तेज होता है। तो भैया जो कंपनी अच्छे रिजल्ट पेश कर रही है उसको कोई नहीं रोक सकता है, वो दिन पर दिन और भी महंगा होता ही जाएगा। आप अगर प्रॉफिटेबल कंपनी खरीदेंगे ना, अच्छे रिजल्ट पेश करने वाली कंपनी खरीदेंगे ना, तो आपका पैसा सालों साल बनेगा। तो आप लोग इस पे फोकस कीजिए। जो लोग महंगा महंगा करते रहते हैं ना, क्या वो कभी पैसे बना पाते हैं? कभी नहीं पैसा बना पाते हैं। ये एक सच्चाई है। जो लोग महंगी महंगी कंपनी करते रहते हैं ना, वो लोग कभी भी पिडिलाइट जैसी कंपनी में पैसा कभी लगाएंगे ही नहीं, एशियन पेंट जैसी कंपनी में कभी भी पैसे नहीं लगाएंगे, BAJAJ FINANCE जैसी कंपनी में कभी भी पैसे नहीं लगाएंगे। तो जब ये सब कंपनी खरीदिएगा नहीं तो फिर आप पैसे कैसे बना लीजिएगा? इन्फोसिस कब सस्ता था भाई? इन्फोसिस कभी सस्ता था क्या? पिडिलाइट कभी सस्ता था क्या? BAJAJ FINANCE कभी सस्ता था क्या? पर इन कंपनियों में जो लोग भी पैसे लगा रहे हो पैसे बना रहे हैं। तो भैया आपको फाइनेंशियल देख के पैसे लगाने, सस्ता महंगा पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है। जो कंपनी अच्छे रिजल्ट पेश कर रही है आप उसी में पैसे लगाइए। पॉलीकैब इंडिया पे मैं आईपीओ से वीडियो बना रहा हूं, आप लोग को मैं वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 28 सितंबर 2019 को बनाया था। यहाँ पे आप थंबनेल में देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, 1000 शेयर खरीद के रख लो, वेल्थ क्रिएशन, करोड़पति बनाने वाला शेयर, आंख बंद करके माल उठा सकती हो। तो भैया मुझे पता था कि ये कंपनी हैवेल्स इंडिया के जैसा रिटर्न बना के देगा। जिस तरह का रिटर्न हैवेल्स इंडिया बना के दिया है पिछले 15 सालों में, उसी तरह का रिटर्न पॉलीकैब इंडिया ही बना के देगा और उसी तरह से ये स्टॉक चल भी रहा है। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग मैं वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं छह सौ संतानवे रुपए के प्राइस से बनाया था 28 सितंबर 2019 को। और ये सब मैं क्यों दिखाता हूं, ताकि आप लोग को पता चले कि मैं पॉलीकैब इंडिया पे कब वीडियो बनाया था और मैं क्या सोच के वीडियो बनाया था। और पॉलीकैब इंडिया का जब आईपीओ नहीं आया था तो उससे पहले मैं हैवेल्स इंडिया पे वीडियो बनाया करता था, लेकिन जब से पॉलीकैब इंडिया की लिस्टिंग हुई है मैं सिर्फ पॉलीकैब इंडिया वीडियो बनाता हूं, क्योंकि फिर हैवेल्स खरीदने का कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों ने हैवेल्स खरीद के रखा है तो होल्ड कीजिए, लेकिन मुझे अब पॉलीकैब इंडिया ही पसंद है कई सालों से, इसलिए मैं पॉलीकैब इंडिया पे वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर आप लोगों ने पॉलीकैब इंडिया में पैसा लगाया है तो भैया होल्ड कीजिए, और नहीं पैसे लगाए तो पैसे लगाइए। अब ये स्टॉक 5000 का होगा तो भी आपको नहीं बेचना है, 10,000 का होगा तो भी आपको नहीं बेचना है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का।
कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
और मैं आप लोग को बताना चाहूंगा, पॉलीकैब इंडिया का शेयर बहुत सारे लोगों ने कोविड में बेच दिए या फिर 50-60% प्रॉफिट लेके निकल गए। उनको क्या मिला? कुछ नहीं मिला। ऐसे लोग पैसा बना ही नहीं पाते हैं। जिस कंपनी प्रॉफिट होता रहता है ना, उसको तुरंत बेच देते हैं, और जिसमें लॉस होते रहता है ना, उसको कभी नहीं बेचते हैं। पॉलीकैब इंडिया क्या बेचने वाली कंपनी है? Bajaj Finance जैसी कंपनी बेचने वाला है? एशियन पेंट, BERGER PAINT, ये सब कंपनी को जो लोग भी बेचेंगे ना, वो बाद में पछताएंगे ही पछताएंगे। सॉलिड कंपनी में पैसा बनता है, भले आज पैसा नहीं बने लेकिन डेढ़ दो साल बाद पैसा बनेगा, ये आप लिख के रख लो। तो बढ़िया कंपनी को अपने PORTFOLIO में जगह दीजिए, क्योंकि ये सब स्टॉक घुमा फिरा के ऊपर ही आ जाएगा। और आप लोग छोटी छोटी कंपनी को भी खरीदिए। कई लोग बोलते रह गए कि ऑर्कर क्रेडिट में पैसा नहीं बनेगा, ऑर्कर क्रेडिट में पैसा नहीं बनेगा, भैया 300 का हो गया। और भैया मेरा ऑर्कर क्रेडिट में बड़ा टारगेट है, 20,000 का टारगेट है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप बड़ा पैसा लगा दीजिएगा, क्योंकि स्टॉक जब गिरेगा भी ना तो उसी रफ्तार से गिरेगा। तो अगर आप 10-15 हजार रुपए लगाएंगे, 20,000 रुपए लगाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। ज्यादा पैसा लगाइएगा तो फिर हमें मत कमेंट कीजिएगा, क्योंकि कभी ना कभी स्टॉक में तो करेक्शन होगा। ऐसी कोई कंपनी है ही नहीं जिसमें करेक्शन नहीं होता है। और आपको एक छोटी कंपनी पे कभी भरोसा नहीं करना है। आप लोग ऑरकल को भी खरीदिए, मध्य भारत एग्रो को भी खरीदिए, राजरतन ग्लोबल को भी खरीदिए, शंकर लाल को भी खरीदिए, और भी मैं छोटी-छोटी कंपनी जो बताता हूं सभी को खरीदिए। 20-25 हजार की वैल्यू 10-15 सालों में कुछ भी हो सकता है, और जिसमें आपका पैसा डूब गया वो तो डूब गया, लेकिन एक ही कंपनी में आपका पैसा कई गुना हो जाएगा। ये सब चीज आपको कोई नहीं बताएगा।
जो भी लोग मेरे लिंक से Demat Account ओपन कराएंगे उनको Intraday टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।